Hello students, मैं कानन सक्सेना आज आपके लिए next concept लेकर आई हो ethology का that is concept of science stimulus इसे पहले हम लोग concept of fixed action patterns पर चुके तो science stimulus क्या चीज़ है किसी भी fixed action pattern को बाहर निकलवाने के लिए elicit करवाने के लिए एक simple stimulus की आवशक्ता होती है जिसे हम science stimulus को हम key stimulus नाम भी देते हैं या फिर उनको releasers भी कहा जाता है यह ऐसे simple और specific stimuli जो की एक particular FAP release कराते हैं इनका पता या इनके बारे में सबसे पहले कॉन्रेड लॉरेंज ने बताया था कि ये एक stimulus जो की science stimulus कहा रहा है वो एक प्रकार की चाबी है जो एक fixed action pattern किसी particular fixed action pattern के ताले को खोलती है समझ गए ना यानि fixed action pattern is now यहाँ पर एक lock की तरह काम करता है और science stimulus जो है वो एक key है तो science stimuli जो है वो किसी भी animal के nervous system में किसी particular behavioral pattern को unlock करती है यह खोलती है यहाँ पर आप इस figure में एक stickleback fish देखेंगे त्री-spine stickleback fish है और यहाँ पर एक model है जिसकी जिसका underside जो है वो red color का कर रखा है यह हम यहाँ पर actually में यह बताने जा रहा है कि male stickleback fish जो होती है वो किसी intruder के प्रती किस प्रकार का व्यभार प्रदर्शित करती है तो males जो होते हैं वो अपनी underside पर red color develop कर लेता है यह आपको पता ही है और red color जो होता है इनकी belly पर वो एक प्रकार का sign stimulus होता है जो की जो इनका कौन specific होता है दूसरा male stickleback होता है उसके अंदर एक प्रकार का aggressive behavior प्रदर्शित करवाता है उनसे इसी यह जो behavior है aggressive behavior after seeing the red belly is just a type of territorial behavior तो sign stimulus जो होता है वो बिल्कुल specific होता है एक particular type of fixed action pattern ही release करवाता है तो इसके कई सारे examples हैं यहाँ पर दिये हुए जैसे कि European robin जो होता है अगर वो किसी दूसरे European robin के territory में जाए तो वो European robin जो अपने जो उसके breast पर जो red feathers होता है उनको expose कर दिता है और उससे एक प्रकार का यह व्यवहार प्रदर्शित वो अपना aggressive या territorial behavior को exhibit करता है हेरिंग गल्स के chicks जो होते हैं उसमें हेरिंग गल्स में हम देखेंगे कि जो बीक होती है उस पर एक red spot होता है और जो chicks होते हैं जब उनको भूक लगती है तो वो उस red spot पर बार-बार pack करते हैं और हेरिंग गल्स जो है वो food को regurgitate कर देती है इस food को हम crop milk भी कहते हैं लेकिन जब तक chicks पैक नहीं करते हैं उस red spot को तब तक हेरिंग गल्स मदर है वो food को regurgitate नहीं करती है ऐसे ही एक example है songbirds का songbirds के chicks जो होते हैं ब्लाइंड होते हैं तो क्या होता है कि जब वो उनको भूक लगती है तो वो अपनी मदर देख नहीं सकते हैं अपनी मदर को तो अगर उनके nest पर जरा सा भी उसको nest को अपनी फिंगर से अगर जर देते हैं हलका सा तो वो एकदम से गई है और उनको food मिल जाएगा तो यह experiment perform करके देखा जा सकता है जनरली यह होता है कि जैसे ही mother songbird जैसे ही nest में आती है तो वो जर्क लगता है उसको जैसे आके rest करती है उस पर nest पर और जो blind chicks होता है उनको पता चल जाता है कि मदर आ गई है तो this can be performed experimentally ऐसे ही अगर किसी hen के chicks को हम एक glass cover से ढख दें तो हम देखेंगे कि और न वो बच्चे जो है वो rescue के लिए बाहर निकलने के लिए वो चिलाने लगते हैं और mother उनकी आसपास ही होती है और उनको देख सकती है लेकिन वो उनके आवाज नहीं सुन सकती जो बच्चे जो captivity में है या वो जो चिला रह हैं बाहर निकलने के लिए उनकी आवाज अगर उसको सुनाए नहीं देती तो उसको response नहीं देती और अगर इनी चिक्स को अगर एक particular wooden partition लगा दिया जाए और उनकी आवाज मदर तक महुच रही हो तो मदर या जो हैं जो है वो एकदम से उदर दोड़ी वी जाएगी और response क करेगी अपने बच्चों की distress cries को यहां पर sound जो है या बच्चों की distress cries जो है उस आवाज को हैं जो हो response करती है तो distress cries are here science stimuli जरूरी नहीं है कि एक ही हो science stimuli कई सारे भी हो सकते हैं या कई सारों का combination भी हो सकते हैं जैसे कि herring girl में मैंने आपको बताया था कि जो red spot होता है उसको देखकर बच्चे जो है वो response red spot पक करते हैं और फिर mother जो होती है वो mother जो herring girl है वो food regurgitate करेती है लेकिन ऐसा देखा गया कि जो begging behavior है जो गल्स के chicks का वो कई सारी चीज़ों पर dependent है वो है तो बिल जो है mother की girl की उसकी shape पर depend करता है उसके shape पाए गए गए जो patch है जो या red spot है जो उस पर भी depend करती है उसका color कैसा है अगर उसका color red की जगे कुछ और कर दिया जाए तो वो बच्चे उस पर इतना packing नहीं करते जितना की अगर बीक जो है वो ज्यादा अट्रेक्टिव होगी बच्चों के लिए as compared to stationary beak model तो अगर एक model ऐसा बनाया जाए कि जिसमें बीक नीचे की तरफ oriented हो तो वो ज्यादा effective होगी rather than की बीक का orientation किसी और direction में हो इसका continuity में super normal stimulus क्या चीज़ होती है जब कोई particular animals किसी एक sign stimulus के larger size को better response देते हैं तो हम यह कहते हैं कि वो एक super normal stimulus है sign stimulus का size मतलब आप increase करतीजे आप experimentally यह देख सकते हैं चेक कर सकते हैं कि bigger the size more the response यहाँ पर आप देख सकते हैं यह हरिंगल का एक model है इसमें बीक पर इन्होंने जो red spot होता इसको थोड़ा सा बड़ा कर दिया इतना बड़ा नहीं होता थोड़ा सा बड़ा कर दिया तो इस पर packing जाद होने लग जाती है फिर इन्होंने किया कि इस model की जगे एक pencil ही लेली और यह pencil red color किया इस पर थोड़ी से white ऐसे bands बना दी तो इन्होंने देखा कि इस इतना large size का red color जो इनको दिखाए दिया तो इस पर packing बहुत जादा हुई as compared to this model तो यहाँ पर एक graph बना हुआ है यह बार graph है इसमें देखिए यह natural head दिखाया है एक herringal का तो इसमें packing जो है वो particular इस level पर red spot पर इतनी होती है फिर इन्होंने standard model बनाया उस पर देखा कि packing कितनी हो रही है moving गई है सारे models को move करते गई तो standard model जो है उसका भी approximately same यहाँ जाद है approximately same packing रही फिर इन्होंने कि है कि model का head हटा दिया सिर्फ बीक र strong contrast है तो इन्होंने और moving थी है तो इन्होंने देखा कि इस में कितना difference है it was almost the same थोड़ा सा कम जाद है अब इन्होंने किया कि जब pencil ली और इस pencil पर yellow bands बना दिये बीच वीच में और बाकी whole pencil red pencil ली थी इन्होंने और यह move करती रही तो इन्होंने देखा कि इस पर इन्होंने जो chicks थे उन्होंने सबसे ज्यादा packing किया आप देख सकते हैं आपर ज्यादा है as compared to the other three cases तो सबसे ज्यादा packing जितना large size था मतलब red part जो जितना ज्यादा था उतना ज्यादा ही response मिला उसको इसलिए इसको super normal stimulus कहा जाता है तो sign stimulus जो है वो सिर्फ एक ही नहीं कई सारे चीज़ों का combination हो सकता है वो I think this is a repeat okay leave it अब यह देखिए आपको इस picture में देख सकते हैं कि एक song bird है और इसके chicks जो है वो ऐसे blind होते हैं और ऐसे अपना मुह को खोड़ लेते हैं और जो bird होती है वो अपना food इनके मुह में डाल देती है लेकिन अगर जब तक बच्चों को jerk पता नहीं चलता nest पर chicks को जब तक पता नहीं चलता कि jerk लगा है उनके nest पर तब तक वो अपनी beaks open नहीं करते तो यहां पर जो jerk है वो एक प्रकार का science junglers की तरह से act करते हैं आप अपनी day to day life में भी आप देख सकते हैं कि टीवी पे जो advertisements आते हैं वो एक प्रकार की marketing strategy होती है जिसमें हर चीज को बढ़ा चड़ा के दिखाया जाता है और एक तरीके का वो क्या तरीका है सुपर नॉर्मलाइजिंग करते है वो stimuli को तो क्या है कि हमको बोलेंगे कि आप बिलकुल white रहेंगे इसमें आप यवाला soap यूज करिया आपके body आपके skin बिलकुल soft रहेंगे आप यवाला shampoo यूज करिया आपके hair बहुत अची condition के हो जाएंगे या आपके hair बिलकुल straight हो जाएंगे बहुत shiny हो जाएंगे या particular किसी oil का अगर example दे देते हैं कि ये heart के ये healthy है तो तो अची एक ये बिल्ह जाएंगे घस इस शस्केम मैय बुटत रहें रहेंगे बूंत अची को Ox